हेलो दोस्तों, ये गाड़ी है Tata 1512 three point three litre BS6 और इस गाड़ी के अंदर पुअर पिकअप की कंप्लेंट है। ओके, और साथ ही साथ इस गाड़ी के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में एस सी आर सिस्टम फॉल्ट और M I L light continuous on है और ये गाड़ी बिल्कुल भी पिकअप नहीं ले रही है। ओके, तो चलिए हम इसमें लैपटॉप को कनेक्ट करके देखते हैं कि गाड़ी के अंदर क्या-क्या फॉल्ट कोड आ रहे हैं। तो फ्रेंड्स, इस गाड़ी के अंदर जो फॉल्ट है P0405 fault code आ रहा है, Egr valve position sensor voltage S R C low और ओपन सर्किट। ओके, तो सबसे पहले हम इस फॉल्ट पर क्लिक करके करेक्ट एक्शन पर चेक कर लेते हैं, क्योंकि इस फॉल्ट को ठीक करने के लिए हमें क्या क्या चेक करना होता है ये सारा कुछ यहाँ लिखा होता है। ओके, तो जैसे कि आप देख सकते हैं इसके सभी चेक पॉइंट्स को हम स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे इस फॉल्ट कोड को ठीक करने के लिए। ओके, तो फ्रेंड्स जैसे ही हम नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ Egr एक्चुएटर का सर्किट डायग्राम ओपन हो जाएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये Egr एक्चुएटर का सर्किट डायग्राम है और Egr एक्चुएटर के जो कनेक्टर के जो वायर हैं वो ECU के किस पिन से जुड़े हुए हैं ये यहाँ पर सारा कुछ लिखा हुआ है और उसी के स्तर पर हम ECU पिन से इसकी कंटिन्यूटी को चेक करेंगे। ओके, तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं फ्रेंड्स, ये आपका Egr एक्चुएटर है। तो फ्रेंड्स अभी मैं इस Egr एक्चुएटर के कनेक्टर को आपको निकाल के इसका पिन आउट दिखा देता हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये 6 पिन का कनेक्टर है, लेकिन इसके अंदर जो वायर है वो 5 है। ओके, और वायरिंग डायग्राम के हिसाब से यहाँ हम कंटिन्यूटी ऑलरेडी चेक कर चुके हैं, जैसा कि मैंने आपको अभी स्क्रीनशॉट में दिखाया था। ओके, और यहाँ हमें जो समस्या मिली थी फ्रेंड्स इस गाड़ी के अंदर वो Egr मोटर यानी कि Egr एक्चुएटर की थी, जो कि अभी मैं दूसरा लेके आया हूँ। ओके, और इसे लगा के चेक करेंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, अभी इसके अंदर जो फॉल्ट कोड है P0405 टेम्परेरी में आ रहा है। तो अभी हम क्या करेंगे, री डी टी सी करेंगे रिफ्रेश करने के लिए। तो जैसे कि आप देख सकते हैं पहले जो फॉल्ट कोड टेम्परेरी में आ रहा था अब वो मेमोराइज हो गया, यानी कि पूरे स्क्रीन पर कहीं भी शो नहीं कर रहा है। तो सिंपली हम फॉल्ट कोड को क्लियर कर लेते हैं और री डी टी सी करेंगे तो no D T C present in the E C, यानी कि इस गाड़ी के अंदर कोई भी कोड नहीं है। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं पहले इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में जो एस सी एस सिस्टम फॉल्ट की जो वार्निंग लैंप आ रही थी वो अभी नहीं आ रही है। ओके, तो फ्रेंड्स इस गाड़ी के अंदर जो प्रॉब्लम है वो Egr एक्चुएटर की ही है। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए।